अगर आप किसी के साथ सिर्फ पैसे या क्रीड के लिए है तो इसका अंसही नहीं हो सकता इसी कंसेप के साथ आज के हमारी मूवी कैनियन यह हल्लिवड के एक ठिलर मूवी आती है स्टार्ट करने से वहले में आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूँ अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजएगा अब बिना किसी दिरीगे इस्पनेशन स्टार्ट करते हैं मूवी के स्टार्टिंग में हम हमारी चार में कैरेक्टर को देखते हैं यह मूवी हमारी हॉलिवड में सेट हुई है हमारा में कैरेक्टर जिसका नाम में क्रिशन यह मूवी का प्रोडूसर होता है उसके गर्ल्फरेंड हमारी और एक में कैरेक्टर है उसका नाम में टैरा आज क्रिशन अपनी असिस्टन जीना उसके बॉइफ्रेंड रायन के साथ डिनर कर रहा था एक्चुली क्रिशन की मुवी में रायन एज लीड हिरो काम कर रहा है यह सब जीना के रिकमेंडेशन से हुआ था यह आपर इनकी बात्ची चल रही थी जिसमें क्रिशन कहता है जीना और रायन तुम दोनों की जोड़ी बहुत ही अच्छी लगती है रायन भी क्रिशन और टैरा को कॉंप्लिमेंट करता है इसे explain करते हैं क्रिशन ने कहा कि हम दोनों एक दुसरी के साथ तो है पर फिर भी हम किसी और के साथ इंटिमेंट हो सकते है पसिव एक दुसरी के साथ होना होता है इसका मतलब है टैरा और क्रिशन यह दोनों डेटिंग एप यूज़ करते है घर पर लड़के लड़कों को बुलाते है और उनके साथ इंटिमेंट होते है पर यह सब एक दुसरी के सामने करते है टैरा के लिए बात ज़रा परसनल थी वो नहीं चाहती थी कि किसी को भी इसके बारे में पता चले इसी वज़े से वो ज़रा अनकमवर्टेबल हो के क्रिश्चन को लगता है कि इस तरीके से रिलेशनशिप होने की वज़े से और टैरा पर ट्रेस कर सकता है यह सारी जीज़े रायन को बहुत ही अजीब लगी क्रिश्चन कहता है कि इसमें अजीब कुछ भी नहीं इसके बाद इनका टिनर खतम हुआ कहराने पर टारा क्रिश्चन पर बहुत गुस्सा थी वो गहती है तुम्हें ये सब चीज़ें उन्हें बतानी नहीं चाहिए थी हमारी प्राइवेट बात है हमें प्राइवेट रखनी चाहिए तुम तुमारे साइकोलोजी से जिस तरह से बात करते हो ये तुमारे लिए पसनल है ये चीज़ें में तुमसे कभी नहीं पूछती है क्रिश्चन उसे रिलाक्स करने के लिए कहता है इसके बाद इन्होंने डेटिंग आप से एक लड़के को बुलाया हुआ था इसके साथ इंटिमेट हो गए इंटिमेट होते वक्त इन्होंने रिकॉर्ड भी किया था घर पर जीना रायन से वोश्टी है तुम्हें टैरा लगी कैसी वो बहुत ही ब्यूटिफुल है रायन कहता है कि फिर से शुरू मत हो जाओ मुझे सिर्फ तुम ही अच्छी लगती हो जीना कहती कि कास्टिंग के वक्त टैरा ने तुम्हें कास्ट करने के लिए बहुत सारा फोर्स डाला था इसी वज़े से शाही तो थोड़ा सा शक कर रही है अगले दिन टैरा जब शॉपिंग के लिए जा रही थी तुसे लगता है कि उसका कोई पीछा कर रहा है आज वो शॉपिंग मॉल में रायन सी मिली एक्चुली इन दोनों में रिलेशन्शिप थी इसके बाद उनका बरेकब हुआ था और फिर टैरा करिस्चन के साथ है अभी कुछ विक्स पहले दोनों फिर से मिले तो फिर से इनका अफेर कंटिनू हुआ है अब मिलने के बाद रायन टैरा से कहता है तो मैं क्रिस्चन के साथ नहीं रहना चाहिए मैंने कल नोटिस किया कि तुम्हें किस तरीकी से ठीट करता है तुम उसके साथ कभी भी खुश नहीं रह सकती टारा कहती है खुश रहने के लिए मैं उसके साथ नहीं हूँ जब ये दोनों रिलेशन्शिप में थे तो दोनों struggling actors है तो इनके पास कभी भी पैसे नहीं होते थे कभी-कभी घर का rain भी पे नहीं कर पाते थे इतने struggle में जीना टारा को सही नहीं लगा इसलिए उसने रायन को छोड़ दिया था वो Christian के साथ है क्योंकि उसे safe लगता है Christian वैसे भी कोई सही character नहीं उसके एक friend है जिसका नाम है Cynthia वो हमेशा उसके पास जाता है और directly intimate होता है एक दिन Cynthia उसके साथ intimate होते वकड़ उसे kiss करने लग गई Christian कोई सही नहीं लगता वो गहता है हम दोनों के बीच कोई भी प्यार नहीं है हम सिर्फ intimate हो सकते है उसे कोई भी attachment नहीं चाहिए इस बात से Cynthia को बहुत बुरा लगा कहती है फेसे वापस मता ना अगली दिन Christian की assistant जीना ने टैरा को बात करने के लिए कैफे में बुलाया जीना कहती है कि हमारे डिनर अच्छा था रायन को भी Christian पसन आया था इधर उधर के उन्होंने बाते की वाज जीना ने टैरा को उसके plans पूछे टैरा एक्च्छल में थोड़ी सी uncomfortable थी वो Christian के साथ जब relationship में कई थी तो कुछ और चाहती थी अब life से कुछ और चाहती है इनकी meeting एक्च्छल में Christian ने plan की थी वो जानना चाता था इधरा के mind में चल क्या रहा है उसे शक है इशाय तो उस पर cheat कर रही है जीना Christian को कहती है इधरा बहुत ही normal लग रही थी आज कल Ryan को पैसो की problem है उसकी movie की shooting स्टार्ट होने वाली है पर इसमें भी उसे ज़ादा कुछ पैसे मिलेंगे नहीं जिस बार में वो part time काम करता है उस बार के owner के पास हो गया उससे उसने extra shift मांगी बार का owner ये gay था और जिनें भी पैसो की जरूत होती थी उन्हें वो exploit करता था वो Ryan के साथ भी intimate होने की कोशिश कर रहा था पर Ryan वहाँ से चला जाता है इसके बाद वो Tara से मिला उसके साथ intimate हो गया Actually Christian Tara और Ryan पर नज़र रख रहा था उससे पता चल गया कि इन दोने में affair है अब Ryan को torture करने के लिए Christian डारेक्टली मूवी के डारेक्टर के पास गया वो उससे कहता है एक राद तुम Ryan को तुमारे पास बुलाओ उससे कहो कि उससे अब ये रोल नहीं मिलने वाला अगर उसे रोल चाहिए तुमारे साथ उसे intimate होना पड़ेगा ये बाद डारेक्टर को पसंद नहीं आई वो ये करने नहीं वाला था पर Christian गयता है यहाँ पर बहुत सारे डारेक्टर है मैं किसी को भी हायर कर सकता हो अपने जॉब जाने की फियर में एक डारेक्टर ही करने के लिए मान जाता है एक दिन जीना के आईपैट पर Ryan Christian का शेडूल देखता है उसमें से सिंध्या का नाम उसका पहचान का था सिंध्या वही लड़की है जिसके पास जाक कर Christian इंटिमेट होता था Ryan ने सिंध्या के बारे में जीना से पूछा जीना कहती है कि सिंध्या फिटनेस कोच बन चुकी है पर उसे पता है Christian उसके पास क्यों जाता है रात में दोनों बाट टब में थे तब ही टैरा के बारे में बात कर रहे थे जीना कहती है उस दिन में टैरा से मिली और वो मुझे डरी हुई सी लग रही थी आज रात ही Ryan को डारेक्टर का कॉल आया जैसा Christian ने डारेक्टर को कहा था Ryan को ब्लैकमेल करने के लिए वो ही डारेक्टर ने किया Ryan को अपना जॉप रखने के लिए डारेक्टर के साथ इंटिमेट होना पड़ेगा इस बार अपने हालाद से Ryan तंग आ चुका था वो कॉम्प्रमाइज कर लेता है अगली दिन टैरा को एक मैसेज मिला जिसमें लिखा था तुमारी लाइफ खत्रे में है ये उसे बहुत ही आजीब लगा वो कृष्चन से बहान बना दी है ये अपने फ्रेंड से मिलने के लिए जा रही है जिसने मैसेज किया था उसे मिलने के लिए जा रही थी कृष्चन को समझ में आ गया वो टारा के रूम में जाकर उसका मोबाल चेक करता है टारा ने अवे भी नोटिस किया ये उसका कोई ना कोई तू पिछा कर रहा है टारा एड्रेस वर पोजी तो एक्च्छल में सिंध्या का एड्रेस था सिंध्या गहती है क्रिष्चन जब तुमारे साथ रिलेशन्शिप में आया उससे पहलो मेरे साथ था टारा गहती है ये कोई बड़ी बात नहीं उसकी बहुत सारी गल्ट्रेंट रह चुकी है उससे इससे कोई भी फरक नहीं बढ़ता सिंध्या गहती है क्रिष्चन बहुती डेंजरस है मुझे बता है कि वो तुमारे साथ भी गेम्स खेलता होगा टारा कहती है कि हमारी रिलेशन्शिप अलग है तुम इसे समझ नहीं सकती सिंध्या ने कहा हमारी रिलेशन्शिप भी तुमारी तरह ही थी एक दिन उसने बहुत सारे लोग को घर पर बुलाया मेरे साथ वो जबदस्ती इंटिमेंट हो गए मुझे हस्पिटल में एडमिट करना पड़ा था वो वान करे थी कि क्रिष्चन से वो दूर चली जाए टारा कहती है तुम केरफूल नहीं थी क्रिष्चन मुझे कभी भी हट नहीं कर सकता वो कुछ भी बात नहीं मानती है और घर आ जाती है जैसे कि हमें पता है क्रिष्चन ने टारा का फोन ले लिया था इससे उसने रायन और टारा की बीच में जोबी हुआ इस सब की इंफॉर्मेशन निकल वाली है वो बहुत ही गुस्सा हो गया था रात में टैरा जब घर पर आई तो कहता है कुछ लोग हमारे यहां आने वाले है टैरा भी कहती कि बुला लो उसे कोई भी प्रॉब्लम नहीं था रात में तीन-चार लोग इनके साथ आये और यह सारे मिलकर इंटिमेट हो गए अगली सुबा हम देखते हैं कि रायन सिंथिया से मिलने के लिए आया हुआ था इसका मतलब है यह दोनों मिले हुए है यह दोनों अच्छे फ्रेंड्स है तो सिंथिया ने टैरा को सब कुछ जूट खा था एक्चुली क्रिस्चन ने कभी भी सिंथिया को हट नहीं किया आज दिन बार रायन ने नोटिस किया था कि उसका कोई ना कोई तो पीछा कर रहा है उसने फाइनल इस आदमे को पकड़ लिया और कहा यह जाओ और क्रिस्चन को बता तो कि मैं उससे नहीं डरता फोन उसे कहीं भी मिल नहीं रहा था वो कॉल लगाती है तो कृष्ण के पास है उसे कंफरंट करती है कि मेरा मोबल तुम्हारे पास क्यों कृष्ण भी उस वर गुस्सा आओ गया वो गहता है मुझे पता है कि तुम में और रायन में अफेर है वो आउट आफ कंट्रोल होकर उसने सिंत्या को हर्ट भी किया रायन आज बहुत ही डिस्टरब था वो आफ्टरनून में ही ड्रिंग कर रहा था तो उसकी गर्प्रेंट बोश्ती है कि हुआ क्या वो कहता है कि मुझे मूवी नहीं मिलने वाली टायरा और उसके बारे में सब कुछ उसने उसे बता दिया जीना बहुत ही जादा गुस्सा आओके वहती है कि अभी क्या भी यहां से चले जाओ मैं ध्यान में रखूंगी कि कवे भी किसी भी मूवी में तुम काम ना करो टायरा को मारने के बाद क्रिशन को बुरा लग रहा था तो अपने साइकोलोजिस्ट के पास उगया वो उससे कोई option नहीं क्योंकि उसके सारे पैसे उसके father ही देते हैं वो therapy करने के बाद और भी जादा घुसा हो जाता है वो directly सिंध्या के बास आया उससे बुछता है तुमने टैरा से जोट क्यों कहा सिंध्या सिर्फ क्रिश्चन का attention पाना चाहती थी क्रिश्चन बात्रूमें जाकर कपड़ी change करता है वो जब बाहर आया तो उसके हाद में knife थी उसने सिंध्या को मार डाला वो Ryan को call लगाता है कहता है तुमने सिंध्या के साथ किया क्या वो Ryan को सिंध्या के murder में फसाना चाहता था Ryan जल्दी से सिंध्या के पास पहुचा और वो बहुत ही डर जाता है इसके बाद जब क्रिश्चन घर पर आया तो टारस सब कुछ कपड़े वगरा pack करकर यहाँ से निकल जाने के लिए ready थी वो क्रिश्चन से पुछती है अगर तुम जाते हो कि मैं यहाँ से चली जाओ तुम्हें कोजी फरक नहीं परता तुम्हें यहाँ से चली जाओंगी ग्रिशन ने कहा कि अगर तुम्हें जाना है तो तुम जा सकती हो पर तुम्हें मेरे लिए एक काम करना पड़ेगा अगर तुम्हें पुलिस ने बूछा तो बताना कि आज पुरा दिन मैं तुम्हारे साथ था टेरा confused होगी, वो पुछती है, तुमने ऐसा क्या किया क्रिशन कहता है, मैं तुम्हें जैसा कहा है, सिर्फ वही करो अगर तुम नहीं करती, तुम्हें रायन को मार डालूंगा और तुम्हें पता है, मेरे पास इतने पैसे है, कि कुछ भी करकर मेहां से भाग सकता हो टेट पर आई हुई थी, टेरा की फ्रेंड की गर्ल्फेंड एक क्रिशन को जानती है, उसने टेरा से पूचा, ये एक साल पहले मर्डर हुआ था, क्या तुम्हें उसके बारे में कुछ पता है, टेरा कहती है कि कोई भी पकड़ा नहीं गया, एक सस्पेक्ट था, पर उसके साल पहले ब्रेक अप हो गया, उसके बाद हम सिर्फ सोशल मीडिया पर एक्टिव हैं, कोई भी परसनल कॉन्टाक नहीं रखते हैं, इसके बाद ये फ्रेंड बात्रूम गई और उसने रायन को कॉल लगाया, एक्च्वल रायन टेरा की बारे में जानना चाहता था, क्या व मुवी मिल पाए, अलग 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 पार्टनर के होने के साथ भी ये दोनों चीट करते रहें, फाइनली इनकी रिलेशनशिप का एक डारक एंड हुआ, ये कभी भी एक साथ हो नहीं सकते, इसे एक डारक एंडिंग के साथ ये मूवी एंड हो जाती है, अगर आपको वीड एत्वाटनर के सी टैगर सबस्बा अपको नहीं से लग एंड ये मूवी TB, सिरमे का एंड़, अबग, 1-2-0, 1-2-0, 2-0, 2-0. 2-0, 2-0, 3-0, 1-2-0, 2-0, 2-0, 3-0, 2-0, 2-0, 1-0, 3-0, 2-0, 2-0, 2-0, 1-0, 3-0, 3-0, 1-0, 3-0, 2-0, 2-0, 3-0, 2-0, 3-0, 4-0, 2-0, 3-0, 3-0, 2-0